आज ही डाउटनेट आप डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउटनेट नाउ I student multiplied a number by 3 by 5 instead of 5 by 3 So what is the percentage error in the calculation तो पहले उसने multiply करने को क्या कहा गया है multiplied a number by 3 by 5 instead of 5 by 3 तो मतलब उसको 5 by 3 से multiply करना चाहिए लेकिन उससे किस ने कर दिया 3 by 5 से कर दिया तो पहले तो हम यह सब पोच करने कि number क्या है So let the number be x So let the number be x तो हमने क्या ले लिए number x से ले लिया तो error कितनी हो गई So error equal to इसलिए error equal to उसको कहा गया कि उसको multiply करे 5 by 3 से मतलब multiply करेगा 5 by 3 से हो आएगा 5 x by 3 लेकिन उसने किस से कर दिया 3 by 5 से तो यही तो error हुई होगी तो minus 3 x by 5 अब इसको calculate कर लेंगे तो LCM कितना आ जाएगा 15 तो हो जाएगा 3 5 जे 15 तो मतलब यह 25 x and 5 3 से 15 तो multiply करेंगे तो आजाएगा 9 x मतलब यह हो जाएगा 16 x upon 15 यह हमारी error निकल आई अब क्या करना है कि error का percentage निकालना है So error percentage equal to कितनी error आई 16 x upon 15 यह error निकली और किसमें से error निकली क्योंकि हमने base कह लिए था 5 x by 3 हमको इस से multiply करने के लिए का गया था न तो हम इसको base लेंगे तो हो जाएगा 5 x upon 3 अब चूंकि हम क्या निकालना है percentage तो 100 का multiply कर देंगे और बाहर percentage का sign लगा देंगे अब इसको cancel कर लें तो 3 5 जे कितना होता है 15 x से x cancel हो जाएगा तो यह कितना बचेगा equal to 16 upon 25 into 100% ठीक है तो 25 forger handed तो यह कितना जाएगा 64% तो हमको यही निकालना था कि error में कितना परसेंट हो जाएगा तो 64 option decorrect है क्लासिक्स स्ट्वेल से लेके meet IIT जे ही means और advance के लेवल ता 10 million से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीचे अपने doubts 8444 चार्स उपर